गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज है उनतीस अगस्त 2021 और हम डिस्कस करने वाले हैं the Hindus Newspaper को। दोस्तों इसकी PDF फाइल आप डाउनलोड कर सकते हैं हमारे telegram चैनल को ज्वाइन करके, जिसका लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या फिर आप सीधा टाइप कर सकते हैं Economics Easy Hai telegram चैनल पे, आपको वहाँ पर हमारा एक चैनल मिल जाएगा। वहाँ पर हम डेली बेसिस पर इसकी जो PDF फाइल है वो अपलोड कर देते हैं, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों आज क्योंकि संडे है तो आज हमारे पास कुछ ज़्यादा खास न्यूज़ नहीं होंगी, मतलब खासतौर पे बिजनेस सेक्शन की तो न्यूज़ बिल्कुल भी नहीं होंगी, तो आज हम वर्ल्ड अफेयर्स वगैरह के बारे में ज़्यादा पढ़ पाएंगे। ठीक है, देखो सबसे पहली न्यूज़ जो यहाँ पर आ रही है वो है amid visa cancelled uncertainty haunt 1500 Afghan ICCR scholars. देखो पहले ना आप बेस को समझना तो आपके लिए ये न्यूज़ ईजी हो जाएगी। बेस ये है, आप जानते हैं हमारी कंट्री में यानी हमारे इंडिया में, भारत में कई सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो बाहर के हैं और इंडिया में पढ़ने के लिए आते हैं। जैसे हमारे भी स्टूडेंट बाहर पढ़ने के लिए आते हैं, वैसे ही बाहर की कंट्री के लोग हमारे यहाँ पर पढ़ने के लिए आते हैं। तो जैसे खासतौर पर मैं बात करता हूँ जवाहरलाल यूनिवर्सिटी की, जेएनयू की, तो जेएनयू में कई सारे ऐसे अफ़गानिस्तानी लोग हैं या अफ़गानिस्तानी स्टूडेंट्स हैं जो यहाँ पर पढ़ने के लिए आते हैं। तो अब पता ही क्या है कि उनका एक स्टूडेंट वीज़ा होता है। जब भी दो कंट्री में कोई वॉर होती है या कोई भी ऐसी मिस हैपनिंग, जैसे इस टाइम आप जानते हो कि तालिबान ने जो है पूरे अफगानिस्तान पर कब्जा कर लिया है, तो ऐसे में क्या होता है ना कि एक तरह से वो हमारे एनिमी कंट्री बन जाती है, क्योंकि वो एक टेररिस्ट group है। तो ऐसे में जो स्टूडेंट्स अफ़गानिस्तान के हमारे इंडिया में पढ़ने के लिए आए हैं और ख़ास तौर पे हम उनको स्कॉलरशिप दे रहे हैं, उनको पैसा दे रहे हैं पढ़ने के लिए, किसके, बाहर के बच्चों को। तो ऐसे में क्या होता है ना कि दो कंट्रीज़ के बीच में जो ट्रेड रिलेशंस हैं वो और ज़्यादा डेवलप हो जाते हैं। इसीलिए दूसरी कंट्री के बच्चों को हम क्या देते हैं, स्कॉलरशिप देते हैं, अगर वो पढ़ने में अच्छे हैं तो, और वो हमारे यहाँ पर आके पढ़ाई करते हैं। तो ऐसे में अफगानिस्तानी स्टूडेंट्स को ये बोला गया कि आप आने वाले टाइम के अंदर आपका क्योंकि जो वीज़ा है वो कैंसिल होने वाला है, तो आप अपनी अपनी कंट्रीज़ में चले जाओ। तो ऐसे में अफगानिस्तानी स्टूडेंट ने कहा कि अगर हम एक दिन के लिए भी वहाँ पर जाते हैं तो इससे हमारी जान को खतरा है, हमें नहीं लगता कि हम जिंदा रह पाएंगे अगर हम एक दिन के लिए भी अफगानिस्तान चले गए। क्योंकि देखो जो तालिबानी लोग हैं वो ऐसे स्टूडेंट्स पर बहुत जल्दी रिएक्शन लेते हैं, क्योंकि ये इंडिया पढ़ने के लिए गए हुए हैं, तो इनका कहना ये है आप पढ़ने क्यों गए और वो भी इंडिया में, आपको अफगानिस्तान में क्या कमी है। तो ऐसे में जो अब इनका जो कह सकते हो लाइफ को लेकर एक बहुत बड़ा रिस्क है। तो ऐसे में अब इंडियन गवर्नमेंट को ये डिसाइड करना है कि ऐसे स्टूडेंट्स के लिए क्या किया जाए। आप यहाँ पर एक फोटोग्राफ देख सकते हैं, ये अफगानिस्तान के एम्बेसडर हैं जो, जो इंडिया में सिचुएटेड है। तो अभी फिलहाल तो अभी एम्बेसडर रहे नहीं, क्योंकि अब तो वहाँ पर तालिबान का कब्जा आ गया, बट स्टिल अभी क्योंकि पुरानी जो गवर्नमेंट है उसके हिसाब से यही वो एम्बेसडर थे। तो यहाँ पर यही सोचा जा रहा है कि जो 800 स्टूडेंट्स हैं जिनको हमने स्कॉलरशिप के तहत क्या दिया हुआ है, इंडिया में पढ़ने का मौका दिया हुआ है, उन 800 स्टूडेंट्स के साथ कैसे क्या सलूक किया जाएगा वो आगे हम देखते हैं। लेकिन यहाँ पर अफगानिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत ही कैओटिक सिचुएशन, सोच के देखो एक बार ना आप अफगानिस्तान के उन स्टूडेंट जो यहाँ पर पढ़ने के लिए आए उनको खुद की जगह रख कर देखो कि आप किसी कंट्री में पढ़ने के लिए गए और आपकी कंट्री में इतना ज़्यादा ख़राब माहौल चल रहा है, क्या आप वापस आना पसंद करोगे? नहीं। बट ऐसे में आप दूसरी कंट्री में कितने दिन तक रह सकते हो, कितने साल तक रह सकते हो, ये डिपेंड करती है वहाँ की गवर्नमेंट की कि वो आपको कितना वीज़ा एक्सटेंड करके दे सकती है। एक ना एक दिन तो आपको वापस वहाँ जाना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर एक बहुत ही मतलब एक कह सकते हो एक डरी सिचुएशन है इन सारे स्टूडेंट्स के लिए, लेकिन आप टेंशन बिल्कुल ना लें क्योंकि हमारे भारत के जो प्रधानमंत्री हैं वो हर किसी का सोच कर चलेंगे। आप स्टूडेंट हो, आप तालिबानी नहीं हो, याद रखना। तो आपके लिए कहीं ना कहीं कोई ना कोई ऐसा रूल जरूर बनाया जाएगा जिसके तहत हम आपको एक अच्छी प्रोटेक्शन दे पाए। देखो हमारे बस में जितनी चीज़ें हम उतने आपके साथ बिल्कुल खड़े होंगे। हाँ आप हो अफगानिस्तानी, लेकिन क्योंकि आप हमारे भारत के लिए मेहमान हो तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम आपको जितना हो सकेगा उतना प्रोटेक्शन देंगे। अफगानिस्तान में जाके तालिबानी आपके साथ क्या करेंगे उसके लिए हम कुछ नहीं कर सकते, लेकिन इंडिया में रहकर आप बहुत सिक्योर फील करो, हम सब आपके साथ हैं। देखते हैं आगे गवर्नमेंट ये क्या कदम उठाती है इस बात को लेकर, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आगे लिखा हुआ है फार्म बिल को लेकर एक बात बोली है। अब ये फार्म बिल को लेकर ना मैं आपसे डिस्कस करूंगा लेकिन कुछ टाइम के बाद में, क्योंकि मैं सोच रहा हूँ इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बना दूं कि आखिर ये फार्म बिल्स को लेकर स्टेट गवर्नमेंट जो होती हैं वो क्यों दिक्कतें या क्यों अड़चनें बीच में पैदा करती हैं। यहाँ पर एक और न्यूज़ आ रही है कि India brought back people holy book from Afghanistan Modi. आप जानते हैं कि जो गुरु ग्रंथ वगैरह की जो किताबें होती हैं तो वहाँ जो अफगानिस्तान में रखी होती हैं उनको सूद समेत जो है सुरक्षा के साथ वो इंडिया में वापस लाई गई हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ बोली गई है, पीएम जो प्रधानमंत्री वो इनॉग्रेट करेंगे renovated Jallianwala Bagh Jallianwala Bagh memorial recall valour of Punjab. आप जानते हैं जहाँ पर पंजाब हमारा पंजाब में जो अमृतसर है तो वहाँ पर जलियांवाला बाग है। आप जानते होंगे वो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस की वो घटना जहाँ पर कई सारे लोगों को जो है वो शूट एंड आउट कर दिया गया था ऑन द स्पॉट, कई सारे लोग इसके अंदर मारे गए थे। अब ये कहा जा रहा है कि उसके देखो बदलते मौसम के अनुसार जो बिल्डिंग्स होती हैं उनको रेनोवेट करना पड़ता है, तो पूरे रेनोवेट किया जा रहा है। इस टाइम वो बंद पड़ा हुआ है, उसको पूरा रेनोवेशन के प्रोग्राम में लगाया गया है। और ये कहा जा रहा है कि वो संडे यानी आज से जो अमृतसर का ये जलियांवाला बाग है ये ओपन कर दिया जाएगा, लेकिन उससे पहले उसका एक उद्घाटन किया जाएगा। तो यहाँ पर पूरी बात का अगर हम क्रक्स निकालें तो क्रक्स ये निकल कर आता है, जितनी भी हमारी होली मूवमेंट्स होते हैं या मॉन्यूमेंट्स वगैरह होते हैं, इनको प्रिजर्व करना हमारे लिए इससे ज़रूरी होता है ताकि आगे आने वाली जो जनरेशन है उसको पता चले कि भविष्य पीछे पास्ट में उनके साथ या उनके पूर्वजों के साथ क्या-क्या चीज़ें हुई, क्या-क्या घटनाक्रम हुआ, उससे आपको इंडिया की जो अंडरस्टैंडिंग है वो बहुत अच्छे से होती है। कहा जाता है कि एक ias से इंटरव्यू में पूछा गया कि अगर आपको पढ़ने का और मौका दिया जाए तो आप क्या पढ़ना चाहोगे, तो उसने एक बहुत ही अच्छा आंसर दिया और आंसर ये था कि मैं अपने भारत के पास्ट के बारे में जानने की कोशिश करूंगा, क्योंकि जितना आपको पास्ट पता होगा उस हिसाब से आप फ्यूचर की प्लानिंग उतने ही तरीके से कर पाओगे। कहते हैं ना कि आप किसी फील्ड में जा रहे हो अगर उसके बारे में आपको थोड़ी सी भी बैकग्राउंड की नॉलेज है तो आपके लिए काम करना उसमें आसान हो जाता है। इसलिए हम लोगों को भी अपने देश के बारे में पता होना चाहिए कि पिछले कई सालों के अंदर हमारे देश में क्या-क्या चीज़ें हुई, ताकि उसके हिसाब से हम अपनी पॉलिसी को फ्रेम कर पाएँ और उस हिसाब से अपनी डिसीजन मेकिंग को चेंज कर पाएँ। तो ये सारी बातें यहाँ पर बोली गई, ठीक है। ये था आपका पेज नंबर वन। इसके बाद अगर हम आगे यहाँ पर चलें तो ये सारी थोड़ी लोकल न्यूज़ है, इसलिए मैं इस पर ज़्यादा डिस्कस नहीं करूँगा। चलिए आगे चलते हैं, और थोड़ा मुझे आगे चलना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पर दिल्ली गवर्नमेंट में जो आम आदमी पार्टी के जो चीफ मिनिस्टर हैं दैट इज़ अरविंद केजरीवाल, इन्होंने कहा है कि जैसे आप जानते हो कोविड नाइन्टीन की जब सेकंड वेव आई थी तो बहुत ही ज़्यादा पेंडेमिक सिचुएशन हो गई थी, बहुत ज़्यादा। ऐसे में एक इंसान कोविड वाला दूसरे कोविड वाले पेशेंट से मिलना भी पसंद नहीं करता था, बट डॉक्टरों ने पूरा जो बागडोर है वो संभाली, एक तरह से डॉक्टरों ने फ्रंट लाइन वर्कर की तरह काम किया। तो ऐसे में उनको पद्मा अवार्ड से जो है वो नवाजा जाए, ऐसा जो हमारे चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल है उन्होंने कहा कि अगर हम इनको अवार्ड देंगे पद्मा अवार्ड तो कहीं ना कहीं इनको एक मोराल बढ़ेगा कि अगर इन्होंने इतनी रिस्क में ये काम किया है तो भविष्य में अगर इससे बड़ी बड़ी रिस्क भी आए तो वो उनको लेने के लिए डॉक्टर लोग क्या करेंगे, इनिशिएट करेंगे, क्योंकि हम उन्हें प्रोत्साहन दे रहे हैं इस टाइप के अवार्ड देकर। तो दिल्ली गवर्नमेंट ने दस हज़ार लगभग जो सजेस्ट किए हैं कि इनको पद्मा अवार्ड मिलना चाहिए। पद्मा अवार्ड एक बहुत ही अच्छा अवार्ड होता है जो कि आपके प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा दिया जाता है, और कोविड नाइन्टीन में जितने भी डॉक्टर्स ने फ्रंट लाइन वर्कर्स की तरीके से काम किया उन सभी को ये अवार्ड दिया जाएगा। तो देखते हैं आने वाले टाइम के अंदर इस पर क्या क्या सुनवाई होती है, क्या क्या नहीं होती। बट हाँ, कहीं ना कहीं एक इनिशिएट करने के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ होती है। देखो लाइफ में देखो लेकर तो कोई कुछ नहीं जाने वाला, ठीक है, कहते हैं ना क्या लेकर आया और क्या लेकर जाएगा, लेकिन यहाँ पर बात ये होती है कि अगर कोई इंसान एक अच्छा काम कर रहा है तो उसको इनिशिएट ज़रूर करना चाहिए। और इस बात को लेकर दिल्ली गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा जो है वो मतलब कह सकते हो कि आपके बारे में सोचती हैं कि अगर किसी डॉक्टर ने उन दिनों पर हमारी हेल्प की है तो हमारी अब रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम उसको एक अवार्ड से नवाजें जिससे उसका रिकॉग्निशन बढ़े, उसको भी लगे कि उसने जो काम किया वो बहुत ही अच्छा काम किया, ताकि भविष्य में वो इससे भी अच्छे अच्छे काम कर पाए, ठीक है। इसके बाद अगर हम और आगे चलें तो यहाँ पर ये कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया कि 6836 बेड आईसीयू में और ज़्यादा जोड़ेंगे। अब क्यों ये सारी बातें हो रही जानते हो? क्योंकि कहा ही जा रहा है कि आने वाले टाइम के अंदर अभी थर्ड वेव आने को है, तो थर्ड वेव आने से पहले हमें अपनी पूरी तैयारी करनी है, क्योंकि ऑलरेडी हमें दो साल का एक्सपीरियंस है। तो अब कहा ही जा रहा है कि आने वाले टाइम के अंदर हम थर्ड वेव को आसानी से टैकल कर पाएँ, ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। इसलिए आई सी यू बेड्स वगैरह की इंटेंसिव केयर यूनिट के जो बेड्स होते हैं उनकी यूनिट को बढ़ाया गया है, ठीक है। इसके बाद ये देखिए अभी हम आगे चलते हैं, यहाँ पर एक बात हो रही है Rajnath commission I G S I C G S विग्रह। अब ये क्या चीज़ है आप जानते हो? आ, 2008 के अंदर मुंबई का जो सी पोर्ट इलाका है वहाँ से कुछ टेररिस्ट आए थे, ठीक है, कसाब याद आ रहे, वो सारे आए थे और उन्होंने ताज होटल के ऊपर कब्जा करके कई सारे इंडियंस को मारा था और एक टेररिस्ट एक्टिविटी को परफॉर्म किया था। तो यहाँ पर उन दिनों पर बात ये उठी थी, क्या हमारे पास ऐसी नेवी, स्ट्रॉन्ग नेवी नहीं है जो कि टेररिस्ट को पकड़ पाए? मतलब समुद्री रास्ते से अगला बंदा दुश्मन हमारे एरिया में घुस रहा है और हम कुछ भी नहीं कर पा रहे। तब 2008 के अंदर राजनाथ सिंह ने क्या किया था कि वहाँ पर एक स्पेशल पेट्रोलिंग व्हीकल बनाए गए थे और जो कि लार्सन एंड टुब्रो के द्वारा बनाए गए थे, एक ऐसा शिप जो कि बहुत ही ज़्यादा मॉडर्न टेक्नोलॉजी के साथ बनाया गया था और ये पेट्रोलिंग का काम करेगा कि यानी पूरे समुद्र के अंदर पेट्रोलिंग मतलब एक रेंज बना लेगा कि इस रेंज के अंदर कोई बाहरी वेसल्स या बाहरी व्यक्ति कोई अंदर एंटर ना हो पाए। तभी से देखो 2008 से लेकर आज 2021 चल रही है, अभी तक आपने कोई ऐसी घटना टेररिस्ट की नहीं सुनी होगी जो कि समुद्री रास्ते से हुई। देखो एलओसी की एक बात अलग है, मैं बात कर रहा हूँ समुद्री रास्ते की, तो यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। तो राजनाथ सिंह ने कहा कि आने वाले टाइम के अंदर हम इस सिक्योरिटी को, जो मुंबई टेररिस्ट अटैक हुआ था 2008 के अंदर, वहाँ से हमने बहुत सारी चीज़ सीखी और हम आने वाले टाइम के अंदर उसको जो कोस्टल गार्ड है, जो सिक्योरिटी है, उनको और भी ज़्यादा बढ़ाने की कोशिश करेंगे, जिससे भविष्य में ऐसी घटनाएं दोबारा घटने को ना मिले। ठीक है, इसके बाद आगे चलें, ये थोड़ी पॉलिटिकल न्यूज़ है जिनसे हमारा कोई अभी वास्ता फिलहाल तो नहीं है, लेकिन हाँ जहाँ पर होगी वहाँ पर हम बिल्कुल इसके बारे में बात करेंगे। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर एक न्यूज़ आती है, Why are hydro power project in Himalayas risk. देखो पहली बात मेरी ये सुनो कि हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स होते क्या हैं। दोस्तों ये ऐसे प्रोजेक्ट्स होते हैं जिनसे बिजली वगैरह बनाई जाती है, बड़े बड़े प्लांट्स, बड़ा बड़ा सेटअप इनके अंदर क्या आते हैं, बहुत बड़े लेवल पे ये फैक्ट्री होती है जो सेटअप की जाती है। अब एक बात बताओ, हिमालय जो है, क्योंकि ये पहाड़ी इलाका है, ठीक है, पहाड़ी इलाके में एक छोटी सी भी कंस्ट्रक्शन जो है ना वो पूरे इन्वायरमेंट को अफेक्ट कर सकती है। कहा जाता है कि हिमालय के अंदर अगर आप कोई भी कंस्ट्रक्शन करते हो तो आज उसका इम्पैक्ट नज़र नहीं आता, लेकिन फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट में उसमें कई सारी चीज़ें नज़र आती हैं। क्योंकि जब आप पहाड़ी इलाकों में जैसे नदी नाले होते हैं, वहाँ पर कई नदियाँ होती हैं, झरने बेसिकली, उनको काटोगे, उनको कुछ करोगे तो उनका रुख जब बदलेगा ना तो उसका इम्पैक्ट देखो पड़ेगा ही पड़ेगा। तो ऐसा नहीं कि हिमालय के हर रीजन के ऊपर उसका इम्पैक्ट पड़ेगा। तो ये कहा जा रहा है कि हिमालय के अंदर जिन रीजनों पर उनका इम्पैक्ट नहीं पड़ता, अगर आप वहाँ पर हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट लगाना चाहते हो तो वहाँ पर लगा लो, लेकिन मेजर ऐसी सिटीज़ हैं वहाँ पर हिमालय के अंदर जहाँ पर ये चीज़ें नहीं हो पाती। तो आप इन प्रोजेक्ट को हरी झंडी क्यों दे रहे हो जब आपको पता है कि आने वाले टाइम के अंदर इनसे बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। आप उत्तराखंड का एग्जाम्पल ले लो, उत्तराखंड के अंदर कितनी बड़ी त्रासदी आई थी, मोर देन थ्री थाउजेंड पीपल्स जो हैं उसमें मारे गए थे। ये एक बहुत बड़ी त्रासदी थी। अगर आप इसके पीछे का रीज़न जानोगे ना क्यों हुआ, तो वहाँ पर कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ इतनी ज़्यादा हो गई थी कि अचानक से वहाँ का जो कंपोजिशन है वो बिगड़ गया। अब यही चीज़ अगर हिमालय के साथ होगी तो हिमालय के अंदर भी एक टूरिस्ट हब है जहाँ पे कई सारे लोगों की जो जान को है वो बहुत ज़्यादा खतरा हो सकता है। तो यहाँ पर बोला है कि ये जो प्रोजेक्ट्स आप इनको ग्रीन चिट दे रहे हो, थोड़ा इनके बारे में जानो, जाँच पड़ताल करो, क्या ये ग्रीन चिट देना हमारे लिए ज़रूरी है। अब जैसे हिमालय रीजन है, अब जैसे बेसिकली उत्तराखंड की अगर हम बात करें तो ये क्या करती है, लगभग एक हज़ार करोड़ की बिजली बाहर से हर साल खरीदती है। तो कुछ ना कुछ तो देखो इनको भी प्रोजेक्ट लगाने पड़ेंगे ताकि दूसरों पर डिपेंडेंसी कम हो जाए। लेकिन आप ये देखो कि आप उसी केस में अपनी डिपेंडेंसी कम कर सकते हो जब आपके यहाँ पर उस टाइप का एनवायरनमेंट हो गया, आप वो फैक्ट्री का सेटअप अपने यहाँ कर सकते हो। जब कर ही नहीं सकते तो ज़बरदस्ती क्यों हाइड्रो पावर प्लांट लगा के इन्वायरमेंट को अफेक्ट कर रहे हो। तो ये सारी बातें यहाँ पर बोली। अब देखते हैं आगे चल के सुप्रीम कोर्ट इस पर क्या सुनवाई करता है। ठीक है, चलिए इसके बाद यहाँ भी अभी एक बात आ रही है, India pilots to return to Russia soon for stitching customise space suits. अब आप जानते हैं जब भी हम स्पेस में जाते हैं, खैर हम तो कभी नहीं गए, लेकिन जो एरोनॉट्स वगैरह होते हैं जब वो स्पेस में जाते हैं तो उनका एक बाकायदा एक सूट होता है जिसके अंदर वो अपने आप को पैक करके ऊपर जाते हैं। क्योंकि वो सूट क्या होता है ना कि हमारी बॉडी के टेम्परेचर को मिनिमाइज़ करके रखता है, पूरा इस तरीके से एनवायरनमेंट अंदर बना देता है इसको सूट पहनने के बाद कि बाहर का जो एनवायरनमेंट भले ऑक्सीजन कम हो या कुछ भी हो, उसमें आप आसानी से सर्वाइव कर सकते हो। अगर आप ये सोचो कि हम नॉर्मल अपने घर के कपड़े पहनकर स्पेस में जाएंगे तो आप भाई सर्वाइव नहीं कर सकते हो। वहाँ पर सर्वाइवल के लिए वो कपड़े, वो जो सूट है ना स्पेस सूट, वो पहनना ज़रूरी है। अब क्या है कि स्पेस सूट में हमारी एक्सपर्टाइज उतनी अच्छी है नहीं, तो हमें इसके लिए जो है रशिया पर डिपेंड होना पड़ता है। अब रशिया क्योंकि स्पेस सूट वगैरह बहुत अच्छे बनाता है, तो जो हमारे एस्ट्रोनॉट्स वगैरह हैं वो स्पेस सूट को बनवाने के लिए अपना जो बॉडी का मेजरमेंट होता है वो देने के लिए रशिया गए हुए थे और वहाँ से स्टिचिंग करवा के लेकर आएंगे। और देखो आप आजकल एक नया कॉन्सेप्ट चल रहा है स्पेस टूरिज़्म का, आपने सुना ही होगा कई सारे जैसे जेसॉफ हमारे जो अमेज़ॉन के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं वो टूरिज़्म के लिए ऊपर गए थे, कहाँ ऊपर स्पेस के अंदर गए थे। तो आने वाले टाइम के अंदर स्पेस को एक टूरिज़्म हब की तरह देखा जाएगा। तो ऐसे में जो भी टूरिस्ट जो है स्पेस में जाएगा तो उसके लिए बाकायदा एक सूट वगैरह होना चाहिए, जिसके लिए हमने रशिया के साथ एग्रीमेंट किया है कि आने वाले टाइम के अंदर रशिया जो है वो इस टाइप की स्ट्रिच सूट जो है हमें सप्लाई करेगा। ठीक है, ठीक है, इसमें स्पेस सूट बोलते हैं। कभी आप सोचो कि कोई कुर्ती पजामा टाइप का ऐसा कुछ होगा, नहीं। आप ये देखो ना, ये फोटो आपने तो देखी होगी ना, स्पेस में जब एस्ट्रोनॉट्स जाते हैं तो वो मोटे मोटे से लगते हैं, तो ये पूरा होता है बाकायदा। इनके अंदर कई सारे इलेक्ट्रिक वायर्स होते हैं जो कि कनेक्ट होता है आपके कंप्यूटर से, जो आपकी बॉडी के टेम्परेचर वगैरह के सारी चीज़ें वो बता देते हैं। ठीक है, चलिए इसके बाद यहाँ पर एक बात बोली गई, plasma DNA vaccine ZyCoV is safe and effective for adolescent. अच्छा, एडोलेसेंट का मतलब यहाँ पर टारगेट किया जा रहा है बारह साल से अठारह साल के नवयुवकों को। अब यहाँ पर क्या बात हो रही है, बात ये हो रही है कि देखो अठारह साल से ऊपर के लिए तो हमने कई सारी वैक्सीन्स बनाई हैं, लेकिन बारह साल से अठारह साल वालों के लिए भी एक वैक्सीन बनाई जिसके ट्रायल अभी हो रहे हैं और वो ट्रायल अभी तक सक्सेसफुल जा रहे हैं, जिस वैक्सीन का नाम है जायकोविड डी। अब ये क्या है, ये पूरी डीएनए बेस्ड है जिसके अंदर तीन डोजेस लगेंगी और इसमें इंजेक्शंस का यूज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि ये पूरा डीएनए बेस्ड है इसलिए। और अभी तक जो भी हमने इसके अंदर रिसर्च वगैरह की है उसके हिसाब से ये पाया है कि ये जो वैक्सीन है ये बहुत ही इफेक्टिव वैक्सीन है, खासतौर पर बच्चों के लिए। लेकिन अभी ये सिर्फ ट्रायल जो है वो बारह से अठारह साल के ऊपर किया गया है। अब आने वाले टाइम के अंदर हो सकता है कि इंडिया के अंदर इसको अप्रूवल मिल जाए और ये वर्ल्ड की पहली प्लाज्मा डीएनए वैक्सीन है जो कि एक इंसान के द्वारा बनाई गई है। बोलो क्लियर हो। अब हमारे एग्जाम के लिए क्या इंपॉर्टेंट है कि ये डीएनए बेस्ड वैक्सीन है, सबसे मेन चीज़ तो ये चीज़ है यहाँ पर। ठीक है, चलिए इसके अगर हम आगे चलें तो यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है। बाकी यूएस जो है वो ड्रोन, जैसे आप जानते हैं अफगानिस्तान में अभी जो हमला हुआ था काबुल एयरपोर्ट पर, तो उसमें कई सारे लोग मारे गए थे। तो उस बात को लेकर जो जॉय बाइडन है उन्होंने स्ट्रिक्टली बोला है कि आने वाले टाइम के अंदर अभी अफगानिस्तान के लोग बचेंगे नहीं, अफगानिस्तान के लोग नहीं बल्कि जो तालिबानी जो group है, हम इसके लिए कई सारे स्ट्रिक्ट एक्शन लेकर आएंगे। और वैसे तो हमारा कोई सिविलियन मारा नहीं गया है, स्टिल जो इन्होंने लोगों को मारा है उसके लिए हम जवाबी कार्रवाई ज़रूर करेंगे। ठीक है, चलिए और दूसरी ये देखो राइट साइड पे लिखा हो कि बाइडन जो है वो चाइना के अंदर अपनी रिसर्च जारी रखें कि जो डेल्टा वेरिएंट या कह लो कि जो वायरस का वेरिएंट है वो कहाँ से आया है। बेसिकली हम जानते हैं चाइना से आया है, लेकिन मुझे ये भी पता है कि आने वाले टाइम के अंदर जो बाइडन खुद बोलेंगे नहीं चाइना से नहीं है, ये इंडिया से आया है। क्योंकि अब सभी की सुई पता है किस पर घूमेगी, जो कमज़ोर कड़ी होती है, और वो कमज़ोर कड़ी कौन है, हम लोग हैं। लेकिन चलो देखते हैं आगे क्या होगी, तो मेरी प्रिडिक्शंस हैं, बट अभी तो ऐसा कुछ बोला नहीं है। आप जानते हो ये तो चाइना से ही बनकर आया है, और मैं तो कहूँ अमेरिका से भी बन के आया, कोई बड़ी बात नहीं है उसके अंदर। ठीक है, चलो इसके बाद अगर हम आगे चलें तो यहाँ पर कोई ऐसी न्यूज़ नहीं है। अब यहाँ पर एक चीज़ देखना, ये आप देख रहे हो एफ ए क्यू लिखा हुआ है, इसका मतलब होता है फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन। ये वो क्वेश्चन होते हैं जो बार बार डेली बेसिस पर पूछे जाते हैं। आपने, आपको मैं पिछले दो क्लासों से पढ़ाता हुआ आ रहा हूँ एसेट्स मोनेटाइजेशन। तो अगेन यहाँ पर ये बात बोली गई कि एसेट्स मोनेटाइजेशन को पुशअप कैसे दिया जाएगा। तो पहली बात तो ये है कि गवर्नमेंट के पास पैसों की कमी पड़ गई है, तो गवर्नमेंट डिसइन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहता, क्योंकि डिसइन्वेस्टमेंट के थ्रू उसको पब्लिक जो प्रॉपर्टी है उसको बेचनी पड़ती है प्राइवेट प्लेयर्स को। लेकिन अभी हम बेचना नहीं चाहते, अभी हम अपनी ऑनरशिप अपने ही पास रखना चाहते हैं। हम सिर्फ एसेट्स को कुछ टाइम पर रेंट पर या लीज पर देकर एक बल्कि अमाउंट प्राइवेट प्लेयर से लेना चाहते हैं। तो यहाँ पर गवर्नमेंट क्या करेगी, उसकी जो लैंड एंड प्रॉपर्टी है उसको वो प्राइवेट सेक्टर को लीज पर देगी और बदले में बल्कि अमाउंट साल दर साल वो चार्ज करती रहेगी। इससे क्या होगा कि गवर्नमेंट का पैसा भी आता रहेगा और जो उसकी लैंड वेस्टफुल पड़ी हुई थी वो यूटिलाइज होनी शुरू हो जाएगी। लेट सपोज कि एक जगह है जहाँ से डेढ़ सौ किलोमीटर का एक हाईवे बनाना है। अब वो हाईवे बनाने का काम हमने प्राइवेट प्लेयर्स को दे दिया, मतलब गवर्नमेंट ने प्राइवेट प्लेयर्स को दे दिया, वो अपना हाईवे बनाएंगे, टोल टैक्स कलेक्ट करेंगे, लेकिन बदले में सालाना गवर्नमेंट को वो क्या देती रहे, एक बल्कि अमाउंट देते रहे। वो अमाउंट कितना भी होगा, जिस अमाउंट को लेकर गवर्नमेंट उसको कंस्ट्रक्शन या इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के ऊपर खर्च करेगी। तो इससे देखो बिना डिसइन्वेस्टमेंट के गवर्नमेंट के पास क्या आ गया, फंड्स आ गए। तो फंड्स की कमी क्या होगी, यहाँ से दूर हो गया। और इसी पूरी प्रोसेस को बोलते हैं एसेट्स मोनेटाइजेशन। तो आने वाले टाइम के अंदर ये कहा जा रहा है कि जैसे मंडे को निर्मला सीतारमन अनाउंस करने वाली हैं कि नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन के तहत कितने डॉलर्स जो हैं कि या कितने रुपए जो है वो कलेक्ट किए जाएंगे और वो पैसा कहाँ कहाँ कौन से कौन से प्रोजेक्ट कौन से कौन से इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च किए जाएंगे। तो ये सारी बातें यहाँ पर बोली गई हैं, ठीक है। इसके अगर आप लेफ्ट हैंड साइड पर देखें तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो एल आई सी है इसका पहला आई पी ओ, अभी जैसे आप जानते हैं हमारी Ramesh Singh में चैप्टर चल ही रहा है कौन सा, शेयर मार्केट वाला, तो उसके अंदर मैंने आपको आई पी ओ मतलब पढ़ाया भी था, इनिशियल पब्लिक ऑफर होता है। जब भी कोई कंपनी पहली बार मार्केट में अपने शेयर लॉन्च करती है तो उसको बोलते हैं इनिशियल पब्लिक ऑफर। इसके बाद जब वो दोबारा सेकंड हैंड थर्ड हैंड बेचे आते हैं तो उसको बोलते हैं फर्दर पब्लिक ऑफर, एफ पी ओ। तो एल आई सी जो है वो अपनी स्ट्रेटेजिकल डिसइन्वेस्टमेंट करने वाली है, यानी प्राइवेट प्लेयर्स को इनिशिएट करने वाली है कि आप हमारे यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करो। लेकिन ये इन्वेस्टमेंट बीच में थोड़ा सा रुक गई थी जस्ट बिकॉज ऑफ कोविड नाइन्टीन, कि उसके चलते जो पेपर वर्क होता है वो उतना नहीं हो पाया था। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये बोला है कि ये इंडिया का सबसे लार्जेस्ट जो इंश्योरेंस फर्म है यानी एल आई सी, हम उसकी क्या करने वाले हैं, डिसइन्वेस्टमेंट करने वाले हैं। और कैबिनेट ने इस बात को क्या कर दिया था, अप्रूव कर दिया था। और जुलाई महीने में आईपीओ आने वाला था, लेकिन वो किसी रीज़न से नहीं आ पाया था, जिसके बड़े बड़े प्लेयर आपके H S B C bank, Goldman, Bank of America, Citi group और बी एन बी परिबास, ये सारे बड़े बड़े ग्रुप थे जिन जिन लोगों को यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करनी थी। लेकिन आने वाले टाइम के अंदर ये कहा जा रहा है कि ऐसे कोविड नाइन्टीन के चलते थोड़ी सी जो डिसइन्वेस्टमेंट की जो प्रोसेस है वो डिले होगी, लेकिन आने वाले टाइम के अंदर आईपीओ को लॉन्च करके वो अपने इस गोल को, अपने इस टारगेट को दो हज़ार इक्कीस बाईस या फिर कह लो बाईस तक तो वो पूरा निपटा ही देंगे। तो ये थोड़ी डिसइन्वेस्टमेंट की बातें थी जो मुझे आपको बतानी थी, ठीक है। इसके बाद तो इस Newspaper में बाकी और कुछ नहीं। बाकी देखो क्रीमी लेयर वर्क मैंने आपको बताया था कि क्रीमी नॉन क्रीमी लेयर को लेकर बोला है कि अगर छः लाख से ज़्यादा इनकम है तो उसे जो सुविधाएँ हैं, जो ई डब्ल्यू एस की कैटेगरी में आता है वो सुविधाएं उसे ले लेनी चाहिए बिकॉज उसका जो इनकम सोर्स है वो अच्छा खासा है। कोई ips या गवर्नमेंट जॉब वगैरह ले लेता है, ias वगैरह बन जाता है, तो उसे ई डब्ल्यू एस की जो सुविधा है वो नहीं देनी चाहिए बिकॉज वो ऑलरेडी फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग हो चुका है। इसके बारे में आप ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, आपको याद होगा चार पाँच दिन पहले की न्यूज़ के अंदर हमने ये बातें पढ़ी हुई। अब क्योंकि फ्रीक्वेंटली इस क्वेश्चन में बोली गई है ना, तो ये वही सारी न्यूज़ है जो ऑलरेडी हम कई क्लासेस के अंदर पूछे डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो आज के द Hindu Newspaper में इतना ही, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए पीस आउट।